नमस्कार दोस्तों, tiwari classes में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में PREMCHAND KI KAHANI मनोवृत्ति, इसी का कथासार या फिर सारांश को समझ लेंगे। कथासार या सारांश को समझ लेने से इस पाठ से संबंधित जो भी प्रश्न आएंगे उसका उत्तर आसानी से दिया जा सकता है। आप जानते हैं ये मनोवृत्ति PREMCHAND द्वारा रचित नारी स्वतंत्रता पर जोर देने वाली एक प्रसिद्ध रचना है, है ना। तो ये PREMCHAND की एक अमर रचना है। इस कहानी में PREMCHAND ने स्त्री के जीवन के समस्याओं का उजागर करने के साथ ही अपने विचार को भी व्यक्त करते हुए इन समस्याओं के समाधान भी प्रस्तुत किए हैं। PREMCHAND की अधिकतर कहानियों में PREMCHAND ऐसा ही करते हैं, समस्याओं को उजागर भी करते हैं, साथ ही इसका समाधान प्रस्तुत करने का प्रयास भी करते हैं। इस कहानी का कथासार अगर कहा जाए तो इसमें पार्क में प्रातःकाल एक सुंदर युवती बेंच पर सोई हुई पाई जाती है। यद्यपि यह एक साधारण सी बात है, किंतु पार्क में बूढ़े, जवान और स्त्रियां जो भी टहलने आए थे, इस स्त्री को देखकर एक क्षण के लिए ठिठक जरूर जाते हैं। एक नज़र से वे इस दृश्य को देखकर जरूर जाते हैं और अपनी-अपनी राय भी व्यक्त करते जाते हैं। युवक रहस्य भाव से मुस्कुराते हैं तो वृद्ध जन चिंता भाव से सिर हिलाते हैं तथा युवतियां लज्जा से आंखें नीची किए हुए पार्क में टहलते हुए निकल जाते हैं। अर्थात सभी लोग अपनी कुछ ना कुछ राय देते ही हैं और उस पार्क के बेंच में सोई हुई युवती को देखती जरूर हैं। पार्क के बेंच पर सोई हुई स्त्री की मांग में सिंदूर है और वह सुंदर भी है, जिससे उसके किसी कुलीन परिवार से संबंध होने की बात भी लोगों को मालूम चलती है ना। इससे स्पष्ट होता है कि वो कोई अच्छे घर की ही बहू है। यदि वह स्त्री कुलीन परिवार की है तो इसे विक्टोरियाई नैतिकता के अनुसार अपने घर में ही रहना चाहिए था, है ना। ये विक्टोरियाई नैतिकता मतलब जैसे पितृसत्तात्मक समाज द्वारा स्त्रियों के लिए जैसा व्यवस्था किया गया था उसी के अनुसार चलना चाहिए था। यदि वो पार्क में आई थी तो उसके साथ उसके पति, सास या माँ का होना अनिवार्य था, किंतु यह स्त्री तो सारी वैवाहिक मर्यादाओं और शालीनता को नकारती हुई अकेली बेसुध पार्क के बेंच पर सोई हुई है तो यह स्त्री की मर्यादा दृष्टि से मामूली बात तो नहीं हो सकती। अतः उस स्त्री का ऐसा अस्वाभाविक व्यवहार लोगों को तरह-तरह के अनुमान लगाने के लिए बाध्य करता है। पार्क के बेंच पर किसी कुलीन परिवार से संबंधित होने वाली स्त्री इस प्रकार से शालीनता तथा मर्यादाओं को ताक पर रखकर नहीं सो सकती है। इसलिए इस स्त्री को कुलीन परिवार की न मानकर कोई वैश्या भी समझा जाता है, और यदि वेश्या न भी हुई तो घर से निकाली हुई कोई स्त्री है जो अपने रूप आकर्षण के जाल में लोगों को फंसाने के लिए यहाँ पार्क की बेंच पर आकर सो रही है। तो इस तरह की बातें लोग सोचते हैं। वस्तुतः वह स्त्री के कुलीन, वेश्या या घर से निकाले जाने वाली स्त्री होने का अधिक महत्व नहीं है, बल्कि इसके माध्यम से प्रेमचंद औचित्य और अनौचित्य का वो ऐतिहासिक प्रश्न भी उठाते हैं जो हमारी पितृसत्तात्मक भारतीय संस्कृति में एक स्त्री के आचरण से गहराई से जुड़ा हुआ है, है ना। इस प्रकार से किसी भी स्त्री को अकेले पार्क में सोता हुआ देखकर आज भी प्रश्न चिन्ह लगाते हुए आश्चर्य में पड़ना स्त्रियों पर लगाए जाने वाले कठोर प्रतिबंध तथा भारतीय देशकाल की परिस्थितियों को ही उजागर करता है। जहां आज भी इस प्रकार से खुले में किसी स्त्री का सोना किसी भी रूप में क्षम्य नहीं है। प्रेमचंद इस कहानी के माध्यम से विक्टोरियाई नैतिकता पर प्रश्न चिन्ह लगाने के उद्देश्य से पार्क में सोई हुई स्त्री का उदाहरण प्रस्तुत करते हैं। यह विक्टोरियाई नैतिकता हमारी सामाजिक सांस्कृतिक धारणाओं में इस प्रकार से समा गई है कि हम उसी मनोवृत्ति के अनुसार किसी स्त्री के चरित्र तथा उसकी नैतिकता का अनुमान लगाते रहते हैं। इस कहानी में आए बसंत और हाशिम नामक दो युवक तो यह प्रतिक्रिया देते हैं कि यह स्त्री जिस बेशर्मी से बेंच पर सोई है, वैसी बेशर्मी तो वेश्याएं भी नहीं करती है। वास्तव में बसंत और हाशिम के बीच वेश्या और कुलवधू के अंतर को लेकर बहस भी होती है। वे मानते हैं कि कुलवधू अगर पार्क में आकर सोए तो इसके सिवा कोई अर्थ नहीं है कि वो किसी को आकर्षित करना चाहती है और वह वैश्या मनोवृत्ति की है।
तो इस तरह के जो युवा पीढ़ी है वो ऐसा अगर सोचते हैं तो फिर कल्पना की जा सकती है कि समाज की क्या विचारधारा है। यहाँ पर एक युवा स्त्री द्वारा समाज के नैतिकता के बंधनों को तोड़कर थोड़े समय के लिए अपना जीवन खुलकर जीने पर भी समाज का युवा वर्ग प्रतिबंध लगाना चाहता था और इससे उस समाज की सांस्कृतिक जकड़न तथा नैतिक दृष्टिहीनता का अनुभव स्वयं ही लगाए जा सकते हैं, है ना। कि अर्थात जहाँ पे युवा इस तरह की सोच रखते हैं तो वहाँ का सांस्कृतिक जकड़न किस प्रकार का है या फिर नैतिक दृष्टिहीनता, इसका अनुमान लगाया जा सकता है। वैसे ही इसी कहानी के दूसरे दृश्य में दो वृद्धों द्वारा युवती के इस तरह से सोए होने पर व्यक्त प्रतिक्रियाएं दिखाई देती है, जिसके आधार पर शिष्टता का प्रश्न भी उभर कर सामने आता है तथा युवती को वेश्या सिद्ध करने का प्रयास भी जारी रखा जा रहा है। वृद्धों को नए जमाने की जिंदगी की बहार को लेकर शिकायतें भी है, तो वे इस बात से भी दुखी हैं कि वे अब इस जमाने का लुत्फ उठाने के लिए अब जवान नहीं रहे हैं, है ना। अर्थात ये जमाने को दोष देना भी चाहते हैं और खुद इसका मज़ा भी उठाना चाहते हैं। युवती के अंग विन्यास के दृश्यों को देखकर वृद्धों में भी प्रेम का संचार होता है और वे स्त्री से अपने संबंध के बारे में कल्पनाएं करते हुए स्वयं के अंदर एक गुदगुदी सी अनुभव भी करते हैं। इस दृश्य के माध्यम से वृद्धों की दमित आकांक्षाओं और कुंठाओं को व्यक्त किया गया है, जो खुलेपन का आनंद तो लूटना चाहते हैं, लेकिन पुराने आदर्शों और नैतिकता से बाहर निकलने का समर्थन भी नहीं करना चाहते हैं। तीसरे दृश्य में दो स्त्रियां, है ना, यही लास्ट दृश्य है, तो इसमें दो स्त्रियों की प्रतिक्रियाएं, जिसमें एक वृद्धा है और दूसरी नवयौवना अर्थात युवती है। दोनों संभ्रांत कुलीन और शिक्षित परिवार से संबंधित है, ऐसा लग रहा है। तथापि उनकी प्रारंभिक प्रतिक्रियाएं पुरुषों के अनुरूप ही है, जिसमें वृद्धा इस तरह से आज़ाद सोई स्त्री को देखकर यह उचित मानती है कि पुरुष स्त्रियों को स्वतंत्रता प्रदान न करें।
अर्थात यहाँ पे अगर देखा जाए तो वृद्धा वो स्वयं स्त्री होते हुए भी ऐसा मानती है कि पुरुष क्या करे, स्त्रियों को इस तरह की स्वतंत्रता न दें क्योंकि इससे वे बिगड़ जाती है। इस प्रकार सोई हुई स्त्री पूरे स्त्री समाज को लज्जित कर रही है। इस संदर्भ में प्रेमचंद स्त्री की आज़ादी की सीमाओं की भी व्याख्या करते हैं, जहां वे आज़ादी तो चाहते हैं किंतु अपनी स्त्री सुलभ गौरवशीलता और लज्जाशीलता का भी त्याग कदापि नहीं करना चाहती है। आधे अंग के कपड़े पहनना तथा खुले में अकेले घूमना आज़ादी का दुरुपयोग मानते हुए प्रेमचंद को स्त्रियों की इस प्रकार की स्वाधीनता स्वीकार्य नहीं थी, इसलिए वे दोनों स्त्रियों से खुलेपन तथा स्त्री के ढकने पर बहस कराते हैं, जिसमें वृद्धा का यह मानना है कि स्त्री स्वयं को छिपाकर ही पुरुषों को नाच नचा सकती है, तो युवती का यह मानना है कि इस जिम्मेदारी को पुरुष क्यों नहीं वहन करते। अर्थात ये कहा जा सकता है कि वृद्धा जो कि पुराने सोच की प्रतिनिधि है और वही जो ये नवयौवना कन्या है ये क्या है, नए सोच को दिखाती है। तो वृद्धा इसी बीच अचानक क्रोधित होकर कहती है कि इतने आदमी यहाँ से आ जा रहे हैं और यह अश्लीलता दर्शा रही है। तब वृद्धा उस युवती का हाथ पकड़कर उसे जगा देती है और तभी क्या होता है, सभी अनुमानों तथा आशंकाओं से पर्दा उठ जाता है ना। जब ये सबको पता चलता है कि वो यहाँ हवा खाने आई थी, है ना, और चूंकि उसे अचानक से चक्कर आ गया इसीलिए वो क्या हो गई, बेंच में ही सो गई। लोग क्या क्या कयास लगा रहे थे, क्या क्या आशंकाएं कर रहे थे, लेकिन ये एक सामान्य सी बात है। वो घूमने के लिए आई थी, अचानक से चक्कर आ गया तो बेंच में लेट गई या सो गई। यह जब लोगों को यह भी मालूम हुआ कि वह प्रतिष्ठित डॉक्टर श्यामनाथ के बेटे की पत्नी है, तब उस युवती के प्रति लोगों का नज़रिया तुरंत ही बदल जाता है और वे उसे सम्मान की दृष्टि से देखने लगते हैं। तो वे उनसे पूछते भी हैं कि वो अकेले पार्क में क्यों आई, किसी को साथ क्यों नहीं लाई, है ना। जब ये प्रश्न पूछते हैं तो युवती जो कि शिक्षित है, आधुनिक है ना, तो वो क्या है, इस प्रश्न का उत्तर देना आवश्यक नहीं समझती। ठीक है, मतलब वो इस प्रश्न का उत्तर नहीं देती है और इसी बिंदु पर आकर ये कहानी समाप्त हो जाती है। ठीक है, लेकिन स्वतंत्रता का पाठ यह संदेश भी दे जाती है कि अब स्त्रियां बिना पति, पुत्र या माँ बाप के अकेले बाहर निकलने का साहस करने लगी है। इस कहानी के माध्यम से PREMCHAND ने स्त्री स्वतंत्रता तथा उसके पुरुषों से बराबरी करने के प्रश्न को उठाते हुए विक्टोरियाई नैतिकता पर भी प्रहार किया है। इस कहानी के आधार पर यह स्पष्ट हो जाता है कि इसकी रचना काल के समय विक्टोरियाई नियमों पर प्रश्न उठने लगे थे तथा स्त्रियों की चेतना में परिवर्तन आना प्रारंभ हो गया था। तो इस प्रकार आज के इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा लाइक शेयर कर सकते हैं। चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। इस वीडियो में मेरे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।